Welcome back to OptinX Crypto Daily. आज टॉप फाइव ऐसे altcoins के बारे में बात करेंगे जिनको आप बुल रन के लिए ले सकते हो। उससे पहले मैं आप लोग को बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपको मेरी ये बात अच्छी लगती है, ठीक है। दो हफ्ते पहले आज से मैंने एक वीडियो आपको बना के डाली थी, bitcoin macro plan for 2024 Hindi, bitcoin crash, ये सब पूरा नाम लिखा हुआ था और जिसमें आप समझो पूरा मैक्रो प्लान समझा दिया था 2024 में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो और बिटकॉइन का क्या प्राइस प्रेडिक्शन होगा। ये वीडियो 30 से 32 मिनट की थी और मैं बार बार इस वीडियो पर वापस इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि दो हफ्ते पहले मैंने आपको पूरा प्लान समझाया था जो आज हो रहा है। अगर आपको समझ में आ गया है तो अच्छी बात है, लेकिन मैं आप लोगों के लिए इस चीज़ को दोबारा से बताना चाहूँगा, ठीक है। तो let's start this and see for
आपको इससे कहानी से समझ में क्या है, क्या मतलब मैं आपको पागल बना रहा हूँ? नहीं, मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये कि हाफिंग के जस्ट बाद आप कुछ भी कर लो, आपको 20 दिन, 20 हफ्ते, 30 40 हफ्ते यानी अगले टॉप तक की altcoins में बढ़ोतरी ही देखने को मिलती है। ये चीज़ समझ आई? <coughs> यहाँ पर बढ़ोतरी हुई थी थोड़े दिन तक, उसके बाद डोमिनेंस बढ़ने लगी जब बीटीसी बहुत तेजी से भागा यहाँ पर। लेकिन ऑल्ट्स जो है वो खाली रुके हुए थे, ब्लीड नहीं कर रहे थे। यहाँ ऑल्ट कॉइन सीजन स्टार्ट हुआ, ठीक है। यहाँ पर देखो गिरे, फिर उसके बाद जब बिटकॉइन ने बहुत तेजी से रैली स्टार्ट करी तो यहाँ पर उठने लगी बीच में डोमिनेंस, ठीक है, लेकिन फिर उसके बाद बहुत तेजी से गिरी पीक बनने तक। तो यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट की डोमिनेंस जो है वो उठ रही है, ठीक है, हो सकता है यहाँ से गिरेगी, ठीक है, मार्केट उठेगी फिर उठेगा बीटीसी तो फिर डोमिनेंस उठेगी और फिर उसके बाद बहुत तेजी से नीचे गिरेगी। यही एक प्रेडिक्शन, यही एक जो हमारा प्राइस एक्शन है वो बता रहा है। तो ये चीज़ आपने
तो तो जो ये चीज़ मैंने अभी आप लोगों से बोली, ये चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि आगे आने वाले दिनों में हमें ये चीज़ होती हुई दिखेगी। मैंने यहाँ पर कुछ और चीज़ें बताई थी कि एसईसी जो है इथेरियम के ईटीएफ पर डिसीजंस लेने वाला है इस साल, बहुत इंपॉर्टेंट। और ये है इथेरियम का वो चार्ट जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। मैंने बोला था आप इकतीस सौ से बत्तीस सौ के बीच में इथेरियम जो है वो बाय कर सकते हो और बाय करके छोड़ सकते हो फॉर द लॉन्ग रन। और ऐसा मैं किस लिए बोल रहा था, इसीलिए क्योंकि अब जो टाइम आएगा वो इथेरियम का आएगा। मतलब अब रिटर्न वाइज अगर आप देखो तो बिटकॉइन आपको यहाँ से अगर टू एक्स देगा मैक्स टू मैक्स, तो आपको इथेरियम यहाँ से फाइव एक्स फोर एक्स आराम से दे सकता है, ठीक है। तीन हज़ार से पंद्रह हज़ार डॉलर तक आराम से मैक्सिमम बुल रन के टॉप तक आपको इथेरियम दे सकता है। तो let's go into the video. आपके लिए कॉइन्स कौन कौन से हैं वो चीज़ें बता देता हूँ। पहले बता दूं कि जो भी कॉइन्स मैं बताऊंगा वो सेफ साइड वाले हैं, ज़्यादा रिस्की नहीं है, सभी के सब फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है और इनको आप लेके छोड़ सकते हो, ठीक है। Let's go into the video. तो सबसे पहले ऑल्ट कॉइन का टोटल थ्री मार्केट कैप देखेंगे। ये मार्केट कैप कैलकुलेट होता है बिटकॉइन को निकाल के और इथेरियम को निकाल के, यानी इसमें यूएसडीटी भी इंक्लूडेड है और बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स इंक्लूडेड है। इनका मार्केट कैप इसीलिए मैं ट्रैक करता हूं क्योंकि ये मोर क्लियर चीज़ें बता देता है कि altcoins जितने हैं उनका मार्केट कैप क्या चल रहा है। पहला जो मेरा लाइकली टॉप था वो मेरा इस बॉक्स के अंदर था, पर हमने ना बॉक्स का जस्ट निचला हिस्सा टच किया जहां पर थोड़ा सा मैं कॉशियस हुआ, लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये बॉक्स के अंदर जाएगा और वहां से नीचे गिरेगा, क्योंकि बॉक्स में लास्ट टाइम हमें 800 बिलियन डॉलर तक की मार्केट देखने को मिली थी, लेकिन बॉक्स के एकदम निचले हिस्से को टच करके ये नीचे गिरता है। इसी से रिलेटेड मैंने एक ट्वीट डाला था बहुत पहले, ये ट्वीट हमारा मार्च इकतीस दो हज़ार चौबीस का है, total three more area for expansion. मैंने ये चीज़ बताई थी कि जो एक्सपेंशन है वो यहाँ से या तो रिजेक्शन होके हमें नीचे फिर से बाइंग मिलेगी ऑल्ट्स की, बाय ऑल्ट्स हेयर, और फिर हमें ऊपर साइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा। अगर इस चार्ट से मैं कंपेयर करूं तो आप देख लो क्या हुआ है।
ये देखो यहाँ पे हमें दोबारा से बाइंग मिली है। मैंने वहाँ पे लिखा हुआ था कि यहाँ पे अगर आता है तो बाय ऑल्ट्स हेयर, यहाँ पे बाय करना है इस ग्रीन बॉक्स के अंदर, और ग्रीन बॉक्स के अंदर हम चार हफ्ते से हैं लेकिन कुछ भी हमें ग्रीन बॉक्स के नीचे ऑल्ट्स नहीं दिखे। तो सेफ साइड के लिए जो ग्रीन बॉक्स है वही हमारे लिए अभी बेस्ट बेट है टोटल थ्री में, यानी ऑल्ट कॉइन में। और मैं सही बता रहा हूँ दावे के साथ, यहाँ से ऑल्ट कॉइन बहुत बुलिश लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा बुलिश। अगर मैं वीकली की बात करूँ तो bull market support band touch हो गया, मेजर ई एम ए टच हो गया, जोन हमारा लिक्विडिटी था यहाँ पर छः सौ बिलियन डॉलर का। कल मैंने परसों भी बोला आप लोगों को altcoins ही बेटर है, यहाँ पर आप इथेरियम रिलेटेड altcoins लो, वो ज़्यादा आपको रिटर्न देंगे। तो let's go into the video. सबसे पहले आपका जो टॉपिक था जिसके लिए आपने क्लिक किया उसे देख लेते हैं। इथेरियम का वीकली चार्ट अगर आपसे डिस्कस करूँ तो इथेरियम के वीकली ने अट्ठाईस सौ को टच कर दिया, अट्ठाईस सौ उनतीस सौ पे मैंने आपकी लॉन्ग ओपन करवाई थी, मुझे अच्छे से याद है। हमें एक नीचे का लिक्विडेशन इवेंट मिला जहाँ पे प्राइस गया अट्ठाईस सौ बाईस तक, लेकिन उससे नीचे नहीं गया। इथेरियम ने बहुत स्ट्रॉन्गनेस दिखाई है पिछले दो दिन के अंदर। एक भाई मजाक बना रहे थे कि भाई साठ परसेंट ऑल्ट कॉइन गिरे और आप कह रहे हैं कि गिरा नहीं, मैं बात कर रहा हूँ कंपैरेटिवली पिछले दिन से। तो यहाँ पर आप देखो पिछले तीन दिन में इथेरियम जितना बीटीसी गिरा उसके अकॉर्डिंग इथेरियम वहीं पर है जहाँ पर बीटीसी साठ पे था या फिर सिक्सटी टू पे था। तो उस तरह उस तरीके की चीज़ें हुई, ठीक है, मार्केट में। अगर हम बात करें इथेरियम में तो बहुत बेटर चीज़ ये है कि यहाँ पर ये वीकली के bull market support band area के अराउंड आ गया और ये परफेक्ट एरिया होता है किसी भी चीज़ को बाय करने का in in an asset class, अगर आप crypto में बात कर रहे हो तो, ठीक है, परफेक्ट एरिया हो जाता है क्योंकि ये वीकली की ट्रेंड लाइन होती है, वीकली की ट्रेंड ई एम ए होती है, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें बहुत क्लियर होती है। अगर आप इथेरियम लेना चाहते हो आप इथेरियम डाल के छोड़ सकते हो, ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड डॉलर पे आपको मिलेगा। यहाँ से मिनिमम रिटर्न आप चालीस परसेंट लोगे और मैक्सिमम कितना लोगे, मैं यहाँ से टेन थाउजेंड डॉलर्स का इस साइकिल में टारगेट लेके ही चल रहा हूँ, तो आपको टेन थाउजेंड डॉलर का टारगेट जो है वो मिल जाएगा, एटलीस्ट थ्री एक्स मिलेगा, ठीक है, थ्री एक्स से ज़्यादा ही मिलेगा ऑलमोस्ट, लेकिन आप थ्री एक्स मान के चलो, ठीक है। तो इतना आपको रिटर्न मिनिमम मिलेगा इसमें इथेरियम के अंदर। नेक्स्ट जिस कॉइन की मैं आपसे बात करूंगा वो है आर्ब। आर्ब का अगर हम वीकली देख लें तो वीकली में एक बहुत अच्छे एरिया में आ गया, ये उस एरिया में आ गया जहां इसने बेयर मार्केट स्टार्ट की थी। अच्छा, आर्ब इसलिए मैंने पहले नंबर पे रखा क्योंकि ये इथेरियम से कनेक्टेड है, ठीक है, सबसे पहला कॉइन जो भागेगा। दूसरा इथेरियम से कनेक्टेड कॉइन जो इतना नीचे आ गया, जो एकदम जहां पे बुल मार्केट स्टार्ट की थी, ठीक है, तीस परसेंट ही उठा है अभी भी, बॉटम से एकदम तीस परसेंट ही उठा हुआ है अभी जहां पे है। तो अगर यहाँ से बॉटम सिर्फ पच्चीस परसेंट नीचे है, मतलब कहीं ना कहीं इसने जितना भी मूव दिखाया ऑलमोस्ट पूरा मूव जो है वो यहाँ पर मूव बैक कर लिया, ठीक है, पीछे आ गया। तो सिक्सटी फोर, सिक्सटी फाइव परसेंट का इसने डाउनफॉल दिखा दिया। और आर्ब एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप श्योर शॉट इसको बाय कर सकते हो। वीकली में देखो ना तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और करते करते ब्लीड करते करते बॉटम के अराउंड दोबारा से आ गया, ठीक है। हो सकता है इसकी मेजर अनलॉकिंग हो या फिर कोई न्यूज़ हो जिसकी वजह से गिरे, लेकिन मेरे ख्याल से चार्ट जो बता रहा है वो यही बता रहा है कि इस एरिया पे आप इसकी बाइंग कर सकते हो। ARB is looking good for a long term bag और आप इसे होल्ड कर सकते हो। टारगेट्स आर्ब के आपके वही रहेंगे जैसे आप यहाँ पर एक नॉर्मल कॉइन में देखते हो जिसका प्राइस टिया की तरह रहता है, छः डॉलर दस डॉलर ऐसे जा सकता है ये। और आर्ब के आप वही टारगेट रखो, दस डॉलर पंद्रह डॉलर इस तरीके के आप रख सकते हो, ठीक है। अगर और कुछ मेजर इंप्रूवमेंट होती है तो फिर तो आर्ब और ज़्यादा उठ जाएगा, ठीक है। अगर आपने अभी तक Telegram ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ज्वाइन करो, इन सब कॉइन्स के आपको चार्ट वहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग आर्ब के बाद इस टोकन की जिसका नाम है ओपी। ओपी भी एक अच्छा खासा कनेक्टेड है, आपको पता है आर्ब और ओपी दोनों एक ही कैटेगरी में डाले जाते हैं, और जो ओपी है उसने काफ़ी अच्छी रिकवरी दिखा दी, 1.8 से 2.8 तक का बहुत अच्छा मोमेंटम होता है। अगर हम देखें बॉटम से, बॉटम से 63% ये ऑलरेडी पंप हो चुका है। अगर हम वीकली में बात करें तो वीकली में अभी ये बेरिश ट्रेंड लाइन में ये डिस्काउंट में ही आपको मिल रहा है, इसको लेके आप छोड़ सकते हो। 4.8 डॉलर तक ये गया था, अभी भी इसमें और ज़्यादा चीज़ें हो सकती है और डेवलपमेंट हो सकती है। इसका जो चार्ट है हायर हाई बनाते हुए जा रहा है, तो इसलिए मुझे ये और थोड़ा सा बुलिश लगता है, ठीक है। ओवरऑल इसने काफ़ी अच्छी जो है ग्रोथ दिखाई है अगर हम बुल मार्केट वाइज दिखाएं तो। लोगों को ये एटलीस्ट 50 सेंट पे भी एक टाइम पे मिल रहा था, 60 सेंट पे भी मिल रहा था, और यहाँ पर देखो जून 2023 में ये एक डॉलर पे मिल रहा था, तो अभी ये तीन डॉलर के अराउंड चला, थ्री एक्स तो ऑलरेडी है इस पूरे पंप के दौरान, ठीक है। ओपी को आप ले सकते हो अगर आप चाहो तो, इसको स्ट्रॉन्ग हो और इसके ऊपर रिक्लेम के बाद लोगे तो और अच्छी बात है। लेकिन ओपी से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन सा कॉइन है वो मैं आपको बता देता हूँ। सुई एक ऐसा कॉइन है जो यहाँ पर मैंने बोला था जनवरी में कि we will wait here for one dollar buying. अगर आपको वन डॉलर से नब्बे सेंट के अराउंड कहीं भी सुई मिलता है आप इसको बाय करना। वैसे वीकली देखने को लग रहा है कि ये थोड़ा सा हो सकता है यहाँ वन डॉलर टच करने दोबारा है, अगर आता है तो आप इसको बाय करना। मेरे ख्याल से मैं आपकी जगह होता मैं इसको बाय करना स्टार्ट कर देता, क्योंकि यहाँ से नब्बे सेंट ज़्यादा दूर है और ज़्यादा दूर नहीं है, और मैं इसको मिस नहीं करना चाहूँगा। एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो इसका भी टारगेट आप बुल मार्केट का दस से पंद्रह डॉलर ले सकते हो। ये सारे कॉइन जो आज मैं बताने वाला हूँ वो उसी कैटेगरी के हैं जिनके टारगेट्स आप दस डॉलर पंद्रह डॉलर रख सकते हो। नेक्स्ट कॉइन जिसकी बात करें वो है रून। रून वीकली में बहुत अच्छी जगह पे है, अगर बुल मार्केट सपोर्ट बैंड की बात करें उससे नीचे है। लिक्विडिटी जोन जो मैंने ड्रॉ किया था वो तीन पॉइंट तीन पॉइंट साढ़े तीन डॉलर से चार डॉलर के अराउंड बाइंग कराई थी, और मैं वही बंदा हूँ, मैंने आपको बाइंग करा भी दी थी। मुझे अच्छे से याद है इसकी एक वीडियो बना दी थी मैंने, जिसमें वीडियो में मैंने आपको साफ बोला था आप इसको बाय कर सकते हो। जिन्होंने भी बाय किया होगा वो आप होंगे अच्छा खासा, और मुझे लगता है ये भी एक अच्छा जो है कॉल थी, इसको इसको भी बाय करना एक अच्छी कॉल थी हमारे लिए, ठीक है। तो रून को भी आप एक्यूमुलेट कर सकते हो बिकॉज इसका भी टारगेट जो है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बताया जा रहा है, बीस पच्चीस डॉलर तक का ये आराम से जा सकता है। मेरे और भी इससे हाई टारगेट रहेंगे, ठीक है। लास्ट में हम बात करते हैं सोलाना की। क्यों बात कर रहे हैं सोलाना की? सोलाना का मैंने आपको पहला लॉन्ग जो दिया था इस बुल मार्केट में, सबसे पहला तो मैंने आ, मैं, मैंने आप लोगों को सत्रह डॉलर पे सोलाना दिलाना स्टार्ट किया था, ठीक है। जितने भी लोग पुराने हैं मेरे वो यहाँ पर चीयर अप करें। टेन टेन एक्स से ज़्यादा की कॉल मैंने आपको दी सत्रह डॉलर से। अगर देखो इक्कीस पे भी बाय करे होगे, जब इक्कीस पे कॉल दी थी तब भी आप टेन एक्स करके बैठे हो। अब उसके बाद मैंने दोबारा आप लोग को कॉल दी कब, 79 78 की, और एग्जैक्ट वही एरिया टच करके यहाँ से ऊपर भाग गया था, ठीक है। अभी मैंने आपको नई कॉल दी है सोलाना में, सोलाना में नई कॉल मैंने आपको दी है यही 128, 120, 110। मैंने बोला था इस पर्पल बॉक्स के अंदर बाय करना स्टार्ट करना। पर्पल बॉक्स था 144 से लेकर 106 डॉलर के अंदर, और यहाँ पे बाय कर सकते हो for the long term. Solana में मुझे टारगेट जो है वो काफ़ी हाई दिख रहे हैं, मुझे लगता है चार सौ इकतालीस डॉलर जो टारगेट है वो ईजिली अचीवेबल अचीवेबल है और थ्री एक्स अभी भी यहाँ से ये कर सकता है, ठीक है। अभी 138 के अराउंड ही चल रहा है, लेकिन मेरा टारगेट जो है इसमें हाई होने वाला है, ठीक है। ये कुछ ऐसी कॉल्स थी जो बहुत ज़्यादा शोर शॉर्ट बैठे हैं। एफटीएम को भी आप ले सकते हो, एफटीएम भी वीकली में बहुत सॉलिड कॉइन है, सुशी भी बहुत सॉलिड है, पर आपको मैंने वो कॉइन बता दिए जो मजबूत हैं इस समय, ठीक है। और इनको आप ले सकते हो फॉर द इथेरियम साइकिल, जो ये सब कॉइन इथेरियम से जुड़े हैं मोस्टली। एल वन रेस जब होगी स्टार्ट तो यहाँ पर ये भागेंगे, ठीक है। That's it for today's video, I will see you guys in the next video. Till then bye bye, take care.